वेलकम टूदी सूपर फास सिरीज अब देख लो बच्चे मिडल टर्म स्प्रिटिंग क्या होती है सर देखो बीच वाली टर्म को तोड़ना है तोड़ना कैसे है देखो जो दोनों कोने वाली है ना एक कोने वाली है एक कोने वाली है कोने वाली टर्म को अपने मन में करो अपने मन में तो यही आ जाए और एड करने पर पुरानी वाली मिडल टर्म वापस आ जाए अब देखो बच्चो जिनकी कैलकुलेशन स्लो है ना उनके लिए का रेंजमेंट है यही देखो आप क्या कर सकते हो 18 है ना इसके बनाओ प्लस 1 19 माइनस 1 17 प्लस 2 11 माइनस 2 7 देखो 7 चाहिए मेरको और यह मैं तुम्हें हिंट के लिए बता रहा हूं कभी भी रिपीट फैक्टर मत लिखा करो देखो यह वापस रिपीट हो रहे है हाँ बहुत अच्छी बात अब इधर देख लो भई तो मैं क्या कर सकता हूँ ना और प्लस माइनस का ना बहुत ध्यानक ना है ऐसे गलती से मत लिख देना वो रौं हो जाएगा क्योंकि यह प्लस का 7 अगरो बना लिया इधर बचा एक्स प्लस 9 देख लो ना हाँ और जो यहां बचा है ना आख बंद करके उसे पहले ही लिख दिया अगरो इधर अब आप यह सोचो सर्य यह इधर गया बचा गया माइनस का 2 तो यहां लिख दो माइनस का 2 अब इन दोनों को ले लो कॉमन एक माइनस का 2 और हमेशा एक चीजा आखना बच्चे मिडल टर्म हमेशा वही होती है जिसके साथ एक्स जुड़ा होता है constant नहीं और मिडल टर्म नहीं हो सकती स्क्वार वाली मिडल टर्म नहीं हो सकती इतने क्लियर हुआ आज सीख गए मिडल टर्म स्प्रिटिंग और इसको एक लोग